फिलीपींस के समुद्र में मैनेटी नाम के जीवों की संख्या कम होती जा रही है। इन्हें डूगॉन्ग या फिर seacow भी कहा जाता है क्योंकि ये अक्सर समुद्र के नीचे जमीन पर घास चरते हुए नजर आते हैं। अपना पेट भरने के लिए हर दिन इन्हें 25 किलो घास की जरूरत पड़ती है, लेकिन जहाजों से होने वाले प्रदूषण के कारण घास ठीक तरह उग ही नहीं पा रही। यही वजह है कि seacow का अस्तित्व खतरे में है।
आमतौर पर सी काउ के इतने करीब आने का मौका नहीं मिलता। ये तस्वीरें फिलीपींस के बासुआंगा द्वीप के एक डाइविंग स्कूल ने ली हैं। ये फिलीपींस के समुद्र में मौजूद आखिरी सी काउ हैं। कुल मिलाकर यहाँ कुछ छह या आठ ही बचे हैं। गैर सरकारी संगठन सी थ्री के कार्यकर्ता हालात पर नजर रखे हुए हैं।
We record the the seagrass species on that segment.
हम यहाँ समुद्री घास की प्रजाति रिकॉर्ड करते हैं।
So the segment is like one by one, one meter by one meter square uh, segment.
यह सेगमेंट एक गुने एक मीटर है। इसके जरिए हम हिसाब लगाते हैं कि कितना फीसदी इलाका ढका है, गहराई कितनी है, वहाँ रेत है या कीचड़।
And uh, we, we, we record the percentage cover, the depth, the substrate, if it's sandy or muddy.
समुद्री घास पर प्रदूषण का असर बहुत जल्दी होता है। इसके अलावा व्यावसायिक रूप से उगाई जाने वाली घास के कारण प्राकृतिक समुद्री घास खत्म होती जा रही है। रेनांटे और उनकी टीम की कोशिश है कि आसपास के गांवों को इस बारे में जागरूक किया जाए।
Nay, kung saan dito, sa ano? Saan kung, ito po
मछुआरे बताते हैं कि आखिरी बार उन्होंने सी काउ को कहाँ देखा था। इस जानकारी की मदद से एक नक्शा तैयार किया जा रहा है ताकि संरक्षण के लिए सही जगह पर काम किया जा सके। टीम के ये सदस्य समझा रही हैं कि सी काउ भी इंसानों की ही तरह स्तनधारी होते हैं। बच्चा एक साल तक माँ का दूध पीता है, लेकिन मादा हर सात साल में एक बार ही गर्भधारण कर पाती है। इसलिए हर जानवर अनमोल है।
Kanilang mga
ये जानवर मेरे लिए अहम हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार ये किस्मत लेकर आते हैं। जब कोई मछुआरा कहीं फंस जाता है तो ये ही उसे बचाते हैं।
लेकिन हकीकत कहानियों से अलग है। मोटर बोट के कारण सी काउ घायल हो जाते हैं और कई बार वे मछुआरों के ही जाल में फंस जाते हैं। ये मछुआरा बता रहा है कि हाल ही में एक सी काउ इसके जाल में भी फंसा। मोटर बोट के शोर से वो घबरा गया था और जाल में अटक कर उसने उसे भी फाड़ डाला।
The community should uh, decide on a certain uh, zoning, like uh, this zone is for fishing, this is for protection, this is for the boats, uh, the highway of the boats, or something like that.
लोगों को अलग अलग इलाके बांटने होंगे कि ये इलाका मछली पकड़ने के लिए है और ये संरक्षण के लिए, ये नाव के लिए है, इस जगह सिर्फ नावें चलेंगी।
They they need to agree on certain uh, zones in this area so that uh, which is acceptable to everybody.
उन्हें इस तरह के इलाके बांटने होंगे जिसमें सबकी रजामंदी हो।
पड़ोस के द्वीप पलावान में संरक्षण का काम चल रहा है। Christina Dalusung council for sustainable development में काम करती हैं। आसपास के इलाकों के लिए वे मिसाल कायम कर रही हैं।
The reason for the success of the project is the um, collaboration between funding agencies, the implementing agencies, and the local government units to work hand in hand, especially in communicating to the people the the behavior we would want them to have.
इस प्रोजेक्ट की सफलता की वजह है निवेशकर्ताओं और सरकार के बीच का सहयोग। वे एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं, खासकर लोगों तक वे बात वैसे ही पहुंचाते हैं जैसे हम चाहते हैं।
लोगों को पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रोत्साहित करना टीम को अपने काम पर नाज है। बालू के टीले पर हाल ही में ये निगरानी केंद्र बना है।
Uh, this is this area, this whole area is uh, buffer zone.
रोनाल्डो कोसिनास कारामय नगरपालिका के संरक्षण केंद्र के मैनेजर हैं। वे बताते हैं कि किस तरह से संरक्षण के लिए तीन इलाकों को चुना गया है, एक मैनग्रोव के लिए, एक मूंगे के लिए और एक समुद्री घास के लिए।
Um, we, we have uh,
इन इलाकों में मछली पकड़ने की इजाजत नहीं है।
yung history ng corals, ng uh, seagrass, mga kuan yung mga lusayan.
चौबीसों घंटे यहाँ निगरानी की जाती है। मछली पकड़ने के लिए बारूद और जहर जैसे खतरनाक तरीकों का अब यहाँ इस्तेमाल नहीं किया जाता।
Updated ng management issue.
संरक्षित इलाकों में अब बड़े-बड़े जाल भी नजर नहीं आते। समुद्री जीवन के संरक्षण के लिए इस प्रोजेक्ट को अंतर्राष्ट्रीय मदद मिली है।
Mancom members of the Marine Protected Area are working as volunteers because um, we believe that the community should have buy-in or ownership of the marine protected area.
संरक्षित इलाके के सदस्य वहाँ वॉलंटियर के रूप में काम कर रहे हैं, क्योंकि हमें लगता है कि यहाँ के समुदाय के पास इस संरक्षित इलाके का मालिकाना हक होना चाहिए।
So at first, um, they need to be inspired to work for the benefits of their own sources of livelihood in the community.
इसलिए सबसे पहले तो इन्हें प्रोत्साहित करने की ज़रूरत है ताकि वे अपने समाज, अपनी आजीविका के फ़ायदे के लिए काम करें।
मैनग्रोव, मूंगे और समुद्री घास के संरक्षण का फायदा मछली की पैदावार को भी होगा। जाल इस तरह से बुना जाता है कि छोटी मछलियां उसमें ना फंसें, ताकि वे प्रजनन की उम्र तक पहुंच सकें। इस तरह से उनकी संख्या बढ़ सकेगी और मछुआरों को इसका फायदा मिलेगा। लेकिन सी काउ से इसका क्या मतलब? इन संरक्षित इलाकों से उसका आहार समुद्री घास बच रही है। राजनीति, गैर सरकारी संगठन और आम नागरिक यहाँ मिलकर सी काउ के हित में काम कर रहे हैं। ऐसे में उम्मीद की जा सकती है कि वक्त के साथ इनकी आबादी एक बार फिर बढ़ सकेगी।